जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, क्या उनके मार्क्स आ सकते हैं? आंसर है यस।
नहीं, मैं नहीं मानता। अरे!
क्या मैं अभी भी ncert के important questions कर सकता हूं? आंसर है यस। क्या मैं प्रीवियस ईयर questions को अभी भी कर पाऊंगा? आंसर है यस।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
क्या मैं अभी भी सैंपल पेपर्स करूंगा और कोई मेरे सैंपल पेपर्स को चेक करेगा? इसका भी बहुत बड़ा आंसर है and that is big yes. तो आप ये सब करेंगे इस सेवन days strategy में। बाबा जी आपको ये नहीं बताएंगे कि करना क्या है, बाबा जी आपको ये सब करवाएंगे।
मस्त प्लान है।
अब करवाएंगे कैसे और ये सब होगा कैसे, उस पे बढ़ने के पहले कुछ important बातें ध्यान रखो। सबसे important चीज दोस्तों ये है, वो है भरोसा और फोकस। आपको अब बाबा जी पर 100% ट्रस्ट करना पड़ेगा। आपको अब इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है, आपको अब फोकस करना होगा, क्योंकि आपके नंबर आपके नहीं है, अब मेरे हो चुके हैं। और अगर आपने अपने मार्क्स को मुझे दे दिया है तो फिर अब आपको मेरी सुननी है। आपको मैं दूंगा हर दिन का चैंपियन टाइम टेबल, ऐसा टाइम टेबल कि उसमें आपको सुबह कितने बजे उठना है और आपको रात को कितने बजे सोना है विथ प्रॉपर रेस्ट, कब खाना खाना है, ये मैं बताऊंगा आपको। आपसे मैं सिर्फ छह दिन मांग रहा हूं, और अगर यकीन मानो तो छह दिन भी नहीं, छह दिन के सिर्फ चंद घंटे मांग रहा हूं तुमसे, तुम्हारे रिजल्ट के लिए। और इतना तो तुम कर ही सकते हो, क्योंकि ये मार्कशीट अब तुम हर जगह लेकर जाने वाले हो। तुम्हारी पूरी स्कूलिंग का कच्चा चिट्ठा जो होगा ना, वो ये मार्कशीट होगी। इसके मार्क्स बहुत अच्छे, तुम्हारी स्कूलिंग बहुत अच्छी थी, इसके मार्क्स गड़बड़, इसका मतलब है स्कूलिंग में कुछ गड़बड़ की होगी। तो इसीलिए हमें हमारी अब वो मार्कशीट जो है ना, उसको बहुत अच्छा बनाना है दोस्तों। तो चलिए अब मैं आपको ये बताता हूं कि करेंगे क्या और करेंगे कैसे।
चलो भाई।
डेली आपको सुबह आठ बजे, डेली मतलब कि फोर्टीन्थ से थर्टींथ को तो मैं आपको बता दूंगा कि हमको करना क्या है, बट फोर्टीन्थ से आपको मॉर्निंग में वीडियो मिलेगा चैंपियन शेड्यूल। इस चैंपियन शेड्यूल में आपको यह पता होगा कि आपको सुबह आठ बजे आप उठ चुके हो, आठ बजे वो वीडियो देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। उसके नीचे जो आपका टाइम टेबल होगा उसको डाउनलोड करना बहुत ज्यादा जरूरी है और उसको फॉलो करना बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे ही आपने वो टाइम टेबल देखा, मुश्किल से दो तीन मिनट में बाबा जी आपको सारी चीजें बता देंगे कि आज हमको करना क्या है और किस टाइम पीरियड में हमको वो करना है। उसमें आपको एक बोनस मिलेगा और वो मिलेगा उस दिन का जो भी हमने पढ़ा होगा उसका टेस्ट पेपर, क्योंकि टेस्ट होना, उसके बाद लिखने की प्रैक्टिस होना और उसका फीडबैक होना, क्योंकि आपको वो टेस्ट अपलोड करना पड़ेगा और बाबा जी खुद उसको चेक करेंगे। सोऊंगा नहीं, चिंता मत करो, जब तक कि सारी कॉपियों को चेक करके आप तक ना पहुंचा दूं।
उसके लिए आपको क्या करना होगा वो वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि आपकी चेकिंग कैसे होगी, आपको फीडबैक कैसे मिलेगा, उसके लिए सुनना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके बाद एक बार पता चल गया कि करना कैसे है और कहां से क्या करना है, then next आता है जो तुमको बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, बाबा जी न्यूमेरिकल्स कैसे होंगे हमारे। तो भाई न्यूमेरिकल कैसे होंगे? न्यूमेरिकल ऐसे होंगे कि शाम को सात बजे श्योर शॉट बेस्ट न्यूमेरिकल लेके बाबा जी आ जाएंगे आपके सामने। तो शाम को सात बजे इन न्यूमेरिकल को करना बहुत ज्यादा जरूरी है। इस वीडियो में भी आपको एक बोनस मिल जाएगा, नीचे मिल जाएंगे प्रीवियस ईयर questions. अब जैसे ही प्रीवियस ईयर questions मिलेंगे आपको सात बजे से लेके दस बजे तक का टाइम मिलेगा। दिन भर में जो पढ़ा था और जो आपने टेस्ट दिया था और प्रीवियस ईयर questions करने के बाद जितने भी आपको डाउट आए थे वो आप हमें भेजेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पर। रात को दस बजे मैं स्वयं साक्षात प्रकट हो जाऊंगा आपके डाउट्स को सॉल्व करने के लिए।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो बाबा जी आपके सारे डाउट्स को लाइव यूट्यूब पर Physics Baba 2.0 पर क्लियर कर देंगे, क्योंकि ये है 2.0, ध्यान से। इसके बाद अब हम करने वाले क्या हैं, तो देखो यार डे वन पर अपन बात करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। ये बहुत important से सुनना। डे वन क्या है मेरे लिए, मैं इंग्लिश का पेपर देके आया, मैं सोऊंगा, बिल्कुल आराम से सो। एक बहुत छोटा पिद्दू सा चैप्टर दिया है मैंने, मुश्किल से हाफ एन आवर का ये चैप्टर है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। और इस दिन रात को दस बजे जब मैं लाइव आऊंगा तो आपसे बात करूंगा कि कहां आपको प्रॉब्लम आ रही है, आपको क्या कैसे करना चाहिए, आपकी जितनी भी क्वेरीज होंगी वो मैं सॉल्व करूंगा लाइव। सो थर्टींथ को आपको सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स करना है। ये मेरे लिए मैंने डे वन मान लिया, इसलिए मैं इसको सेवन डे strategy बोल रहा हूं। हाफ डे है बट अपने लिए तो एक चैप्टर कंप्लीट हो रहा है ना, तो एक डे ही है। अब आ जाओ जरा जल्दी से डे टू की तरफ। जब अपन डे टू देखेंगे तो वहां अपन dual nature of radiation and matter की बात करेंगे। डे थ्री पर अपन एटम एंड न्यूक्लियाई की बात करेंगे। डे फोर पर अपन रे ऑप्टिक्स की बात करेंगे। इन सबके साथ साथ दोस्तों मैं हर दिन आपको यह भी बताऊंगा उस चैंपियन शेड्यूल में कि आपको पुराना वाला कैसे रिवाइज करना है। आपको मैं फॉर्मूला शीट दूंगा, उस फॉर्मूला शीट को at the end of the day, मतलब जिस दिन आप exam देने जा रहे होंगे उसके एक दिन पहले, जो लोग कहते हैं ना कि मुझे फॉर्मूला याद नहीं होते, उस शेड्यूल के कारण आपको वो फॉर्मूले याद हो गए होंगे। बस वो चंद मिनट आपसे मांग रहा हूं, याद रखना वो शेड्यूल आपको वैसा का वैसा ही फॉलो करना है। हो सकता है थोड़ा सा टाइम फ्रेम इधर उधर हो, वो चलेगा, मगर शेड्यूल वही होना चाहिए उस पर्टिकुलर डे पे खत्म। नेक्स्ट अपने पास जो आएगा वो आएगा डे फाइव, जिसमें अपन बात करेंगे वेव ऑप्टिक्स की। अब कई लोग कहेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को आपने जे डे सिक्स पर क्यों रखा है, मतलब कि exam से एक दो दिन पहले, ठीक है, क्यों रखा है आपने? तो इसीलिए रखा है क्योंकि ये हम लोगों ने इंग्लिश के ब्रेक में रिवाइज कर लिया था। अगर हमने इंग्लिश के ब्रेक में इसको रिवाइज कर लिया था तो अब मुश्किल से दो घंटे लगेंगे इसको कंप्लीटली दोबारा से रिवाइज करने में, क्योंकि प्योरली थ्योरेटिकल है। जो न्यूमेरिकल भी है वो करंट इलेक्ट्रिसिटी से लिंक हो रहे हैं। जबरदस्ती अगर कोई आपको करवा रहा है और डरा रहा है तो करने और डरने की कोई जरूरत नहीं है। बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल रहा हूं उस चीज को आपको। अब यहां पर अपन करेंगे practice paper, again you have to upload it on on Telegram channel and then ultimately आपको चेक होके फीडबैक मिल जाएगा। एंड लास्ट डे हम सिर्फ रिवाइज करेंगे और हम करेंगे एक और पेपर को सॉल्व। अगर आपने ये सारी चीजें कर ली तो यकीन मानिए दोस्तों, आपके 35 आउट ऑफ 35 कोई भी नहीं रोक सकता, तुम खुद नहीं रोक पाओगे तुम्हारे नंबर आने से। और बाद में ये भरोसा नहीं होगा, अरे यार ये कर कैसे दिया। सिर्फ कुछ घंटे मांग रहा हूं आपसे इन छह दिनों के, आपको वो देने ही होंगे। अब आता है कि इन सबको मुझे कहां से मुझे अपना फीडबैक मिलेगा, कहां मैं अपलोड करूंगा, तो उसके लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक नीचे दी हुई है, उसको जल्दी से जाओ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो। जिनको वो लिंक क्लिक ना हो पा रही हो या फिर नहीं मिल रहा हो तो टेलीग्राम पर जाओ, physics baba फैमिली को सर्च करो, आपको हमारा ग्रुप मिल जाएगा, उस ग्रुप को जल्दी से ज्वाइन करो। और अब आप तैयार हो चुके हैं अपने टेस्ट पेपर लिखने के बाद उनको चेक करवाने के लिए। आपको ऑन द सेम डे आपको उसको अपलोड करना है। मैं जब तक नहीं सोऊंगा जब तक कि मैं सभी को फीडबैक वापस ना दे दूं। तो अब आपको सिर्फ और सिर्फ मुझ तक आपकी मेहनत पहुंचानी है, उसको प्रॉपर फीडबैक के साथ मैं आप तक पहुंचाऊंगा। तो स्टे फोकस्ड, सुनो बाबा जी की और फॉलो करो चैंपियन शेड्यूल, जो चैंपियन टाइम टेबल आपको रोज मिल रहा है, एंड दैट्स इट। तो फॉलो करो champion schedule, champion time table जो आपको रोज मिल रहा है, एंड दैट्स इट। और मैंने कहा ना, let's do it, and marks तो क्या, मार्क्स के तो पापा को भी आना पड़ेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाबा जी के साथ, अपनी आगे की जर्नी को बढ़ाएंगे with full focus, with full confidence, and let's enjoy this festival of the examination. हम मजे करेंगे दोस्तों, टेंशन नहीं लेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, जय हो।